खबर उन्नाव से है, जहां काउंटिंग स्थल के बाहर एक सरकारी कर्मचारी के पास पोलिंग बूथ सील करने की मुहर सिटी मजिस्ट्रेट के हस्ताक्षर के पास चुनाव सामग्री मिलने की सूचना पर सपा एमएलसी सुनील सिंह साजन समेत बड़ी संख्या में सपा कार्यकर्ता पहुंच गए। सपा कार्यकर्ता ने ईवीएम में छेड़छाड़ करने का आरोप लगाकर हंगामा करने लगे, जिससे अफरा तफरी का माहौल बन गया। मौके पर सिटी मजिस्ट्रेट एएसपी पुलिस बल के साथ पहुंचे। करीब दो घंटे तक हंगामा चलता रहा। डीएम ने मौके पर पहुंचकर हंगामा कर रहे सपा कार्यकर्ताओं को कर्मचारी के पास कुछ भी संदिग्ध न होने की जानकारी देकर मामले को शांत कराया। उन्नाव दही थाना क्षेत्र स्थित वेयर हाउस में पैरामिलिट्री फोर्स व सीसीटीवी कैमरों की निगरानी में ईवीएम मशीनों को रखा गया है। कल सुबह आठ बजे से मतगणना शुरू होगी। आज दोपहर करीब साढ़े ग्यारह बजे काउंटिंग स्थल के बाहर मौजूद सपा कार्यकर्ताओं ने एक कर्मचारी की कार में संदिग्ध बैग होने की शंका पर पड़ताल की। कर्मचारी की कार में रखे बैग में मतदान समाप्त होने के बाद सील करने वाली मुहर सिटी मजिस्ट्रेट के हस्ताक्षर से जारी पास व कुछ अन्य कागज मिलने पर हंगामा कर दिया गया। सिटी मजिस्ट्रेट व एएसपी शशि शेखर सिंह हंगामे की सूचना पर काउंटिंग स्थल पहुंचे और कर्मचारी के पास से बरामद बैग को कब्जे में लिया, जिसके बाद कर्मचारी से पुलिस अधिकारियों ने पूछताछ शुरू की और सिटी मजिस्ट्रेट ने कागज चेक किया। वहीं हंगामे की सूचना पर डीएम उन्नाव रविंद्र कुमार भी मतगणना स्थल पहुंचे। जांच में पता चला कि कर्मचारी के पास से बरामद वस्तु में कोई भी ऐसी चीज नहीं थी जिससे ईवीएम को प्रभावित किया जा सके। कर्मचारी राजस्व विभाग में लेखपाल के पद पर तैनात है। डीएम उन्नाव रविंद्र कुमार ने सपा एमएलसी सुनील साजन से बात कर पूरी जानकारी दी, जिसके बाद सपाई शांत हुए और हंगामा बंद हुआ। मीडिया से बातचीत में डीएम उन्नाव ने कहा कि कर्मचारी के पास जो भी कागज मिले थे उसमें कुछ भी आपत्तिजनक नहीं है। सपा के जनप्रतिनिधियों से बात की गई और अब सब सामान्य है।
तो क्या प्रशासन या आयोग से कोई बात हुई है अभी तक?
नहीं, हम हमारी मांगे लगातार आयोग से हो रही हैं और दुर्भाग्य ये है कि जो मांग समाजवादी पार्टी आयोग से करती है उसका जवाब भारतीय जनता पार्टी के नेता दे रहे हैं। तो हमें तो ये समझ में नहीं आ रहा है कि चुनाव आयोग ने चुनाव कराए हैं या भारतीय जनता पार्टी ने कराए हैं। सब लोगों ने मिल करके जब अधिकारियों से पूछा कि ये सामान क्या है, कागज क्या है, किसी अधिकारी के पास जवाब नहीं है। तो अब बीजेपी अधिकारियों की बदौलत बेईमानी करके जीतना चाहती है। हम लोगों ने मांग की है, चुनाव आयोग से कहा है कि पोस्टल की गिनती पहले हो जाए, उस पर भी हम लोगों ने अपने एजेंट रखे हैं। हमारे एजेंटों को कोई दिक्कत प्रशासन ना करने दे और जो मशीन खुले उसकी गिनती तुरंत होनी चाहिए। मशीन खुल करके 10 मिनट तक अगर गिनती नहीं हुई तो इसका मतलब प्रशासन कहीं न कहीं निष्पक्ष नहीं है। तो हम प्रशासन से भी अनुरोध करेंगे, चुनाव आयोग से भी अनुरोध करेंगे, पार्टी ने, हमारे नेता ने जो दिशा निर्देश दिए हैं उसके लिए हम सब लोग मिल करके कल जब तक मतगणना नहीं हो जाती तब तक हम लोग सजग हैं लोकतंत्र बचाने के लिए, अपना वोट बचाने के लिए।
आपकी मांग।